हेलो गाइस, मेरा नाम सौरभ व्यास है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं पिछले दो साल से इंदौर में SSC, CDS, RAILWAY और वनडे एग्ज़ाम स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूँ एज अ मैथ्स फैकल्टी। और मैं ये मेरा मेरे यूट्यूब चैनल पर पहला वीडियो है। मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ कि मैं जो मैथ्स पढ़ाता हूँ वह किस तरीके से पढ़ाने वाला हूँ इस चैनल पर। यदि <clears throat> तो आज मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो यदि आप मेरे साथ जुड़ते हैं इस चैनल पर, तो इस चैनल पर जो मैं पढ़ाऊँगा मोस्टली जो मैं कभी भी किसी भी चैप्टर को जैसे चालू करता हूँ तो आपको बताना चाहता हूँ ये मैं बेसिक से चालू करता हूँ। सबसे पहले जैसे मान लेते हैं कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं, हमने पढ़ा क्या, बेसिक। किसी भी चैप्टर का बेसिक क्या है सबसे पहले तो हम वो देखेंगे। अब जब भी होगा हम हर टाइप का क्वेश्चन लगाएंगे जो SSC के हिसाब से रिक्वायर होता है, रिक्वायरमेंट, उसके हिसाब से हम SSC के सारे के सारे क्वेश्चन लगाने वाले हैं। हर क्वेश्चन का सबसे पहले तो हम बेसिक देखेंगे। इसके बाद जो भी उसमें क्या हो सकता है, शॉर्ट मेथड हो सकती हैं, वो शॉर्ट मेथड भी देखेंगे, ठीक है। शॉर्ट मेथड के साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि एक ही शॉर्ट मेथड देखेंगे, यदि उसमें तीसरी लग सकती है तीसरी भी देखेंगे, ठीक है। चौथी लग रही होगी तो चौथी भी देखेंगे। कई चैप्टरों में तो आप देखोगे मैं चार से पाँच तरीक़ों से आपको क्वेश्चन करना सिखाऊंगा। देखो दो चीज़ें होती है, एक तो होता है पढ़ना, दूसरा होता है सीखना। तो मैं आपको इस हिसाब से नहीं पढ़ाने वाला हूँ कि पढ़ा दिया और निकल गए। मैं आपको इस तरीके से चीज़ों को सिखाऊंगा कि आप सीखोगे, ठीक है। तो उसमें थोड़ा सा टाइम भी लगेगा, बेसिक्स होगा। और हाँ, बेसिक के साथ में हर एक छोटी से छोटी चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर यदि कोई चीज़ आ रही है, मान लो फॉर एग्जांपल मैं प्लस का साइन लगाता हूँ या माइनस का साइन लगाता हूँ या इक्वल का साइन लगाता हूँ, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि ये इक्वल का साइन आया तो कैसे आया, प्लस का आया तो कैसे आया। यानी मैं छोटे से छोटी चीज़ पर कंसंट्रेट करूँगा। कहने का मतलब ये है मेरा, ठीक है, कि आपको ऐसा नहीं है कि कुछ भी कर लेंगे, हम छोटे से छोटी चीज़ों को भी देखेंगे कि यदि मैं यहाँ पर प्लस लगा रहा हूँ तो क्यों आ रहा है, ठीक, पहली बात। अब दूसरी बात, मैं इसमें <clears throat> आपको जो नंबर ऑफ़ क्वालिटी होगी सारे के सारे मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराने वाला हूँ, जो पुराने कुछ सालों में आ चुके हैं, जैसे 2017 के बाद या मैं 15 के बाद जो भी एग्ज़ाम हुए हैं उन सभी को मैं ले लूँगा। पिछले आठ साल के क्वेश्चन जो भी होंगे उन्हीं सभी को सॉल्व करा दूंगा। लेकिन कई टाइप के ऐसे होंगे जो बहुत पहले भी आए हैं तो वो वो भी मैं इसमें ऐड करूँगा, ठीक है। और मेरा पढ़ाने का मेन जो तरीका है, आपने ये रियलाइज़ किया होगा, टीचर आपको पढ़ाता है, आप पढ़ लेते हैं, फिर क्या होता है कि कुछ समय के बाद टीचर यदि जो चैप्टर हमें पहले पढ़ाता है वो तो हम पहले पढ़ लेते हैं, उस समय तो हमारा वो चैप्टर लगता है हमसे बन रहा है, फिर लेकिन इसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे आप उस चैप्टर को भूलना स्टार्ट कर देते हैं। आप ना भूलें, इसी वजह से मैं आपको जिस तरीके से पढ़ाने वाला हूँ थोड़ा सा मैं आपको वो एक्सप्लेन करता हूँ। मान लो हमने पढ़ा परसेंटेज, क्या पढ़ा? परसेंटेज पढ़ा। परसेंटेज के जो हम मान लेते हैं कि हमारे ये आठ नौ वीडियो जो भी आएंगे बेसिक के पूरे आएंगे, जिसमें हर एक टाइप का क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद मैं जो नौवें वीडियो के बाद डालने वाला हूँ, एक जो मेरा दसवां आएगा वो क्या होगा, हमारा रिवीजन वीडियो आएगा। कौन सा? इसको मैं क्या करूँगा, रिवीजन वाला वीडियो होगा। जो दसवां वाला आपका वीडियो रहेगा वो रिवीजन वाला वीडियो रहेगा। इसमें क्या होगा, जो भी हमने ये नौ या फिर दस लेक्चरों में जो पढ़ा है इसका ही हम क्या करेंगे, पूरा एक वीडियो में इसका रिवीजन कर लेंगे, ठीक। इसके बाद मैं आऊँगा, अच्छा इससे पहले एक चीज़ और बताना है कि मान लो मैंने जो फर्स्ट वीडियो में जो चीज़ पढ़ाई है, मान लेते हैं हमने टाइप तीन टाइप के क्वेश्चन देखे इस वाले में, तो उनका सभी का एक एक क्वेश्चन, कितना एक एक क्वेश्चन जो रहेगा आपका सेकंड वाले वीडियो में भी मैं डालूंगा, क्योंकि आपने यहाँ जो भी पढ़ा है उसका रिवाइज आपका सेकंड वाले में हो जाना चाहिए। फिर मैं बताता हूँ आपको कि यदि आपने जो सेकंड टाइप में मैं सेकंड लेक्चर में आपको जो भी टाइप पढ़ाए हैं उनका एक एक वीडियो में किस में डालूंगा, सॉरी एक एक क्वेश्चन किस में डालूंगा, तीसरे वाले में डालूंगा, क्योंकि आपका इसका रिवाइज हो जाए। और जब ये सारा हो जाएगा इसके बाद मैं लास्ट में एक वीडियो लेके आऊँगा, जिससे आप देखा होगा कि एक वीडियो में सारा कॉन्सेप्ट आपके रिवाइज हो जाए। इसके बाद हम करते हैं क्या, हमारा रेशियो एंड प्रोपोर्शन जैसे स्टार्ट करते हैं, ये वही रहेगा। इसका मैं जो किया है वो सेकंड वाले में रिवीजन कराऊंगा, इसका जो करूंगा एक एक क्वेश्चन डालकर इसमें रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। अब मान लो इसके भी दस हो गए, ठीक, तो दस के बाद जो इसमें आएगा ग्यारहवा हमारा, तो इस वाले में तो भाई मैं बोल सकता हूँ कि रेशियो का पूरा क्या हो जाएगा, हमारा रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसके बाद मैं एक वीडियो और लाऊंगा यहाँ पर कि जो आपने क्या पढ़ा है, परसेंटेज पढ़ा है, इसका भी तो हमें क्या करना है, इसका भी तो रिवीजन करना है, ठीक है। तो एक वीडियो फिर से आएगा, हम परसेंटेज का दोबारा रिवीजन कर लेंगे, जो आपने पहले पढ़ा था वो ना भूलें आप, जैसे, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या देखा, हमने रेशियो का भी रिवीजन कर लिया, बेसिक भी पढ़ लिया, और साथ में जो हमने पुराना पढ़ा था उस परसेंटेज का भी क्या कर लिया, रिवाइज कर लिया। इसके बाद आते हैं जैसे मिक्सचर एलिगेशन, ठीक। मिक्सचर एलिगेशन में फिर वही रहेगा, ये इसका बेसिक हो जाएगा, सब में इसी तरीके से होगा, ठीक है। यहाँ पर जो आपका वीडियो आएगा वो क्या हो जाएगा, रिवीजन वाला वीडियो आएगा एक, फिर इसके बाद एक वीडियो आएगा फिर से। इस वाले वीडियो में मैं क्या करूँगा कि जैसे आपका परसेंटेज और रेशियो का दोनों का हम क्या कर लेंगे, जैसे परसेंटेज और रेशियो का हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर रिवीजन करने वाले हैं। ये चीज़ समझ आ गई। यानी मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि ये जो लास्ट वीडियो होगा, ये आपको जो आपने पहले वीडियो सॉरी पहले जो भी आपने चैप्टर पढ़ रखे हैं, उनका रिवीजन होगा और यही आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। क्योंकि क्या होता है, कई बच्चों की कंप्लेंट होती है, सर आप तो ठीक है पढ़ा देते हैं, आप आगे बढ़ जाते हैं, इसके बाद हम काफ़ी सारे क्या होता है चैप्टर्स के जो बेसिक है वो भूल जाते हैं, हम उसकी सही अप्रोच नहीं लगा पाते। तो उसके लिए क्या सबसे ज़रूरी है, मल्टीपल टाइम आपको क्या करना होगा, इसका रिवीजन करना होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से मैं आगे बढ़ूंगा, जैसे एवरेज है, प्रॉफिट एंड लॉस है, टाइम एंड वर्क है, सभी आपका जो भी है। सबसे पहले मैं आपका अर्थमेटिक सेक्शन निपटाऊंगा, इसके बाद हम जाएंगे हमारे एडवांस पोर्शन पर, ठीक है। तो यदि आप चाहते हो कि ऐसे व्यवस्थित तरीके से, जैसे आपने देखा कि पहले रिवाइज भी होता जाए, कंटेंट भी रहे अच्छा, ठीक है, और ये भी है जीरो, इसमें मैं बोल सकता हूँ हम बिल्कुल इजी से बिल्कुल छोटे-छोटे क्वेश्चनों से स्टार्ट करेंगे और जहाँ तक SSC पूछता है या उससे थोड़ा ऊपर तक के और भी क्वेश्चन हम इसमें क्या करने वाले हैं, करने वाले हैं। यदि आप चाहते हो कि इस तरीके से आ, बिल्कुल जीरो से एकदम बेसिक से आप स्टार्ट करें और हाई लेवल तक जाएं, तो उसके लिए आपको ये वीडियो आ, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, ठीक है, और आगे देखते रहिए फिर। और इसका जो मैं पहला लेक्चर लाने वाला हूँ यानी कल, ठीक, तो कल मैं इसका पहला वीडियो इस पर अपलोड कर दूंगा, जो कि हमारा पहला वीडियो होगा वो परसेंटेज का रहेगा, ठीक है। तो कल से मैं बेसिक से आपको परसेंटेज पढ़ाना वाला हूँ, ठीक है। तो कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you, bye bye.